नमस्कार दोस्तों, Share Market Ke Guruji में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि Aarnav Fashions stock के अंदर आप एंट्री करते हो तो सोच समझ के एंट्री करना, क्योंकि लगातार अपर सर्किट के साथ यह stock ऊपर की ओर जा रहा था। तो यहाँ से लगातार अपर सर्किट की जगह पे लोअर सर्किट लगनी शुरू हो गई है। जितने भी रिटेलर घुसे हुए थे उन लोगों को यहाँ पर उनके शेयर एग्जिट नहीं हो रहे हैं। बहुत सारे रिटेलरों ने इस stock को 180 या 200 रुपये के लेवल से बाय किया हुआ है और वो लोग अभी बहुत पछतावा कर रहे हैं। तो आगे क्या करना है वो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ, तो ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो लगातार एक महीने के अंदर यहाँ पर ऊपर की ओर गया था, इस लेवल को टच किया 200 के और फिर वापस वहाँ से गिरकर यहाँ पर गिरकर आ गया है एक सौ उनपचास के ऊपर। यहाँ पर आप देख सकते हो एक सौ पचास रुपये के लेवल के ऊपर करीब करीब यह stock अभी आ गया है लोअर सर्किट लगा के। फंडामेंटल की बात करेंगे तो मार्केट के बहुत छोटा है 261 करोड़ का, इसलिए दोस्तों संभल के इस stock को कोई भी ऑपरेटर ऑपरेट आराम से कर सकता है। पी रेशियो 84 है, पीबी रेशियो 11 है। यहाँ पर आप देख सकते हो आर ओ ई चौदह परसेंट है, ई पी एस टू है। कंपनी वैसे तो आपको डिविडेंड 0.29% देती है और बुक वैल्यू 15 है। फाइनेंशियल रिपोर्ट में कंपनी के रेवेन्यू की बात करेंगे तो 2020 और 2021 के अंदर यहाँ पर कंपनी का रेवेन्यू बहुत बढ़िया तेज़ी से बढ़ा है और जनरेट हुआ है। 2017, 2018 और 2019 के बदले यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत बढ़िया तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली है कंपनी के रेवेन्यू के अंदर। रेवेन्यू के साथ साथ कंपनी ने मुनाफा भी बहुत बढ़िया कमाया है। वैसे देखा जाए तो 2017, 2018, 2019, 2020 और 2021 के अंदर कंपनी ने प्रॉफिट तो अच्छा खासा किया ही है और 2021 के अंदर कंपनी ने 3 करोड़ का मुनाफा किया है। नेट ग्रोथ की बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो नेट ग्रोथ लगातार पिछले 5 सालों से बढ़ा है। 2017, 18 और 19 तक 3 से 4 करोड़ तक था और वहाँ से बढ़कर यहाँ पर 2020 और 2021 के अंदर बढ़कर 21 से 23 करोड़ तक पहुँच गया है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो रिटेलर 72% है और प्रोमोटर यहाँ पर 27% है। देखा जाए तो यहाँ पर दोस्तों प्रोमोटर होल्डिंग बहुत कम है, इस शेयर की शेयर होल्डिंग पैटर्न ठीक ठाक है। दोस्तों एक नज़र से आपने देखा कि Aarnav Fashions stock के अंदर प्रोमोटर होल्डिंग बहुत कम है, रिटेलर होल्डिंग बहुत ज़्यादा है और F I I, D I I या फिर म्यूचुअल फंड वालों ने इस stock के अंदर निवेश किया हुआ नहीं है। मार्केट कैप तो बहुत छोटा है, फिर भी यह stock को ऑपरेट किया गया है ऐसा लगता है, क्योंकि दोस्तों जिस stock का मार्केट कैप कम होता है उस stock को आसानी से ऑपरेट किया जा सकता है। जैसे कि किसी के पास 50 करोड़ पड़े हैं और इस शेयर का मार्केट मार्केट कैप डेढ़ सौ करोड़ का है तो वो डायरेक्ट पचास करोड़ के इस शेयर, यह कंपनी के शेयर ले लेगा। तो दोस्तों इस कंपनी के शेयर की वैल्यू में बहुत बड़ी तेज़ी आ जाएगी और यह कंपनी का शेयर अगर जो पचास रुपये के ऊपर होगा तो वहाँ से जाकर वो सौ रुपये या डेढ़ सौ रुपये तक पहुँच जाएगा। उसको देखकर आपके जैसे छोटे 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 रिटेलर जो होते हैं वो सब इस stock के अंदर इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर देते हैं। फिर आप जैसे लोग उस stock को ऊपर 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 ले लेके जाते हो और फिर जो वो बड़ा माल लेके बैठा है पचास करोड़ वाला, वो डायरेक्ट वहाँ से निकल जाता है। फिर ऐसे stock के अंदर लोअर सर्किट लगना शुरू हो जाता है। इसलिए दोस्तों यह सब आप सीखो, समझो। मैं आपको सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें समझा रहा हूँ। मैंने तो आपको जब यह stock 140, 150 के ऊपर ट्रेड कर रहा था तब पुराने वीडियो में कहा था कि संभल के रहना, कभी भी लोअर सर्किट लग सकती है। बट वहाँ पे कुछ बहुत अनुभवी और तेजस्वी लोग थे, वो लोग बोलते हैं Target 400 का है, Target 500 का है। देख लो भाई लोअर सर्किट लग गई। मैंने तो आपको आगे ही बोला था, क्योंकि ऑपरेटर ऑपरेट करना शुरू करता है तो वो अपना मुनाफा बुक करके निकलने के बारे में ही सोचता है, क्योंकि मुनाफा देखने के बाद कोई भी लोग होल्डिंग नहीं करते लॉन्ग टर्म। इसीलिए Share Market का यही नियम है। तो दोस्तों सोच समझ के ऐसे stock में इन्वेस्टमेंट कीजिए जहाँ पे आपका फ्यूचर हो, जैसे कि कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री हो, एक्सिस बैंक, आईसीआईसीआई बैंक या फिर पिडिलाइट इंडस्ट्री या फिर बहुत ब्रांडेड ब्रांडेड कंपनियां हैं, इन्फोसिस, विप्रो, वेदांता। दोस्तों ऐसे stock में अगर आप निवेश करोगे तो आपको वहाँ से डिविडेंड भी अच्छा खासा मिलेगा और रिटर्न भी बढ़िया से बढ़िया मिल सकता है। वैसे अगर देखा जाए तो 84 रुपीज़ के लेवल के ऊपर यहाँ पे जब ट्रेड कर रहा था तब यह stock ने अपर सर्किट लगाना शुरू किया था। तो दोस्तों इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो दूसरा बनता है वो 84 के ऊपर ही बनता है, क्योंकि वहाँ से यह stock कंटिन्यू ऊपर गया था। तो दोस्तों इसलिए संभल जाना, अपने एक्सपर्ट या अपने ब्रोकर से राय ले लेना। और जिन लोगों ने 180 या 190 से बाई किया है या 200 रुपये से बाई किया है, उन लोगों को मैं बताना चाहता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। लिया है तो होल्ड कीजिए दोस्तों, होल्ड करते हो तो वापिस यह stock profit तो अच्छा खासा कर रहा है, कंपनी profit कर रही है, आपने देखा फाइनेंशियल रिपोर्ट में। अगर अगला क्वार्टर बहुत बढ़िया आ जाता है रिजल्ट और उसमें कंपनी ने बढ़िया मुनाफा कर दिया तो दोस्तों इस कंपनी में वापस अपर सर्किट लगनी शुरू होगी, तो 200 के भी ऊपर जा सकती है। तो वहाँ से आपको profit बुक करके लालच के बिना निकल जाना है। लॉस के अंदर कभी भी Share Market में इन्वेस्ट करते हो तो लॉस के अंदर कभी भी शेयर बेचना मत, क्योंकि Share Market के अंदर निवेश करना बहुत अच्छी बात है, बट आपको निवेश करना आना चाहिए, Analysis करनी आनी चाहिए। Share Market के ऐसे इंपॉर्टेंट शेयर की जानकारी के लिए हमारी चैनल Share Market Ke Guruji को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दे, ताकि इंपॉर्टेंट वीडियो की हर एक नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद।